नमस्कार, exam happy by Jharkhand channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, जुड़ चुका हूं मैं यहां पर आपके लिए झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा JTET 2024 की तैयारी को लेकर के। तो यदि आप झारखंड में शिक्षक पात्रता परीक्षा एक से पाँच और छः से आठ विज्ञान की तैयारी करना चाहते हैं तो आपके लिए यह सबसे बेस्ट होगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको only for J C E R T text book का क्लास सिक्स टू टेन तक का पूरा सब्जेक्ट का chapter wise note, hand written notes बना हुआ है। आप यहाँ से अगर एग्जाम में पढ़ करके जाते हैं तो आप ये समझिए कि आपका लगभग यहाँ से 80 परसेंट प्रश्न जो है आपको भिड़ने वाला है। तो आपको जैसे ही यह वीडियो मिलता है, आपको मोबाइल नंबर दिया गया है, आप उस नंबर से ज़रूर संपर्क करके यहाँ से सारे नोट्स पीडीएफ परचेज कर लेंगे और साथ ही साथ क्लासेज भी आपकी ज्वाइन हो जाएगी। तो अच्छे तैयारी के लिए और कम पढ़ करके ज़्यादा ज़्यादा अंक उठाने के लिए, प्रश्न कम पढ़े ज़्यादा अंक उठे, इसके लिए आप सभी यहीं से ही जुड़ेंगे। बाजारू किताब देखिए एकदम नहीं पढ़िएगा, क्योंकि वहाँ से एक भी प्रश्न आने जाने वाला नहीं है। सिर्फ J C R T text book को पढ़ने के लिए यहाँ से जुड़े। चलिए चलते हैं महत्वपूर्ण
वीडियो में देखिए हम आपके लिए लेकर के आए हुए हैं विज्ञान, जो क्लास सेवन का है और एक्सरसाइज तेरह है, ठीक है। और एक्सरसाइज तेरह जो है बहुत ही एम बी बी I chapter है, एकदम समझ लीजिए बहुत ही एम बी बी I chapter है। इसके सारे प्रश्न को देखना आप कभी भी मत भुलाइएगा, एकदम लास्ट तक एंड तक बने हुए रहिएगा, क्योंकि यहाँ से अभी तक जितने राज्यों में शिक्षक पात्रता परीक्षा हुए हैं ना, वहाँ से दो प्रश्न देखिए हर बार पूछा गया, लगभग जगह पर देखिएगा तो दो प्रश्न इस चैप्टर से निकल के आ जाता है, ठीक है। तो देखिए आपका यहाँ झारखंड में एग्जाम हो रहा है तो आप क्या पढ़ लेंगे, जे सी ई आर टी, ठीक है, J C E R T text book को पढ़ लेंगे। इससे क्या फ़ायदा होगा, तो आपको झारखंड की चीज़ें अलग से पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, सिर्फ इसी में आपको सारा चीज़ कंबाइंड हो जाएगा। तो आप सभी वीडियो देखने के बाद तुरंत जुड़ने का प्रयास कीजिएगा, क्योंकि यह सबसे पहला चीज़ कि हैंड रिटन नोट्स जो आए हैं वही है और पूरा आपका J C R T text book का है, बाहर कहीं का नहीं है। इसमें होता क्या है कि प्रश्न देखिए कम बनते हैं, प्रश्न कम बनते हैं, अब पूछे जाने की संभावना 101% रहती है यहाँ से, ठीक है। तो आप सभी अभी कभी यहाँ से जुड़ जाइएगा, सारा नोट्स और पीडीएफ ले लीजिएगा, बहुत ही सस्ते रेटों में आपको दी जा रही है। आप यहाँ पर क्लास और नोट्स बात करने की सुविधा सारी आपको दी जा रही है, तो जल्द से जल्द जुड़ेंगे। चलिए प्रश्न है, पौधे जल तथा खनिज लवण को अवशोषित करते हैं। पौधे जो हैं, मान लीजिए ये पौधा है, ठीक है, ये पौधा है इस तरह से, तो ये, ये जो पौधा ये हरा भरा है, ये क्या खनिज क्या अवशोषण करता है जिससे कि ये हरे भरे होते हैं, ये किससे किससे जल ले रहे हैं, कि कहाँ से खनिज लवण ले रहे हैं, ये बताना है। यूपी टेट में तो मत बताइए, पांच बारी प्रश्न आया, सीजी टेट में दो बार आया है, ठीक है, असम टेट में तीन बार आया है। मैंने प्रश्न की छड़ी लगी हुई रहती इस चैप्टर की, ठीक है। तो पौधे जल तथा खनिज लवण का अवशोषण कहाँ से करते हैं, तो देखते हैं आप, पौधा जो होता है तो उसके नीचे यहाँ पर जड़ होता है, जो जमीन के अधिकतम गहराई तक जाते हैं, दस मीटर, बीस मीटर, तीस मीटर तक भी चले जाते हैं, जाते हैं ना। तो ये जड़ों की गहराई से क्या लेते रहते हैं, पानी, खनिज लवण सब यहीं से तो इस पेड़ को पूर्ति होते रहता है ना। तो वो जड़ है। पौधे जल तथा खनिज लवण को अवशोषित करते हैं किसके द्वारा, जड़ से करते हैं। किससे करते हैं? जड़ से। याद रखिएगा, जड़ से करते हैं, प्रश्न पूछा गया है। अगला है, पौधों में जल तथा पदार्थों का परिवहन जिस ऊतक से होता है उसको क्या कहते हैं? ठीक है, उसको क्या कहते हैं हम? पौधों में जल तथा पौधों में जल तथा पदार्थों का परिवहन जिस ऊतक से होता है उसको क्या कहते हैं? परिवहन ऊतक, संवहन ऊतक, परिसंचरण ऊतक या कोई नहीं। ठीक है, तो पौधों में जल तथा पदार्थों का जो परिवहन होता है वो आपका यहाँ पर होता है संवहन ऊतक के द्वारा होता है। अगला है, संवहन ऊतक कितने प्रकार के होते हैं? संवहन ऊतक कितने प्रकार के होते हैं बताना है। एक, दो, तीन या कोई नहीं। इसका राइट आंसर है दो। संवहन ऊतक कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं। अब देखिए, संवहन ऊतक दो प्रकार के होते हैं, जो नोट्स लेते हैं उनको यहाँ पर दिया गया है। देखिए, दो प्रकार के होते हैं। संवहन ऊतक दो प्रकार के होते हैं, वो कौन कौन होते हैं? तो एक होता है जाइलम और एक होता है फ्लोएम। ठीक है, याद रखिएगा, जाइलम और फ्लोएम। जाइलम जो जड़ों से खनिज लवण का अवशोषण करके देते हैं जाइलम, और जो पौधों में फ्लोएम यानी फूड जो भोजन बनाते हैं वो फ्लोएम है। ठीक है, एक को जाइलम जो जड़ से खनिज लवण का अवशोषण करेंगे, और फ्लोएम मतलब जो पेड़ पौधों से भोजन बनाते हैं। तो दोनों दो गो ऊतक होता है संवहन ऊतक, याद रख लीजिएगा, जाइलम और फ्लोएम। ठीक है, पूरे पौधे में जल का परिवहन किस संवहन ऊतक के द्वारा होता है? देखिए, पूरे पौधों में जल का परिवहन किस संवहन ऊतक के द्वारा होता है? यूपी टेट में एक बार है, सीजी टेट में दो बार है और असम टेट में एक बार ही प्रश्न पूछा गया है। ठीक है, तो पूरे पौधे में जल का परिवर्तन किस संवहन ऊतक के द्वारा होता है? तो अभी आपने यहाँ पर देखा कि संवहन ऊतक दो प्रकार का होता है, एक होता है जाइलम और एक होता है फ्लोएम। यही दो का था ना। देखिए जाइलम, जाइलम, जाइलम लिखिएगा। देखिए जाइलम, जाइलम में जा, जा यानी ज, ज से जल, यानी पूरे पेड़ पौधों में जल का परिवहन जाइलम के द्वारा किया जाता है। याद रख लीजिएगा, जाइलम क्या है? जाइलम, जाइलम, जाइलम में यहाँ पर ज, ज से याद रखिएगा जल, यानी पूरे पेड़ पौधों में जल का परिवहन किस ऊतक से होता है? जाइलम ऊतक से होता है। क्लियर हो गया होगा आप लोग को? ठीक है, क्लियर हो गया होगा। चलिए देखिए, जाइलम नलिकाओं का जाल बनाता है जो जड़ को तना एवं शाखाओं के द्वारा पत्तियों से जोड़ता है। इस प्रकार, इस प्रकार, इस प्रकार जाइलम का बना जाल पूरे पौधों में जल का परिवहन करता है। ठीक है, तो इस तरह जाइलम क्या करता है? जल का परिवहन करता है, जल का परिवहन करता है। ठीक है, चलिए अगला, पूरे पौधों में भोजन का संवहन जिस ऊतक के द्वारा होता है उससे क्या कहते हैं? ठीक है, पूरे पौधों में भोजन का संवहन जिस ऊतक के द्वारा होता है उसको क्या कहते हैं? असम टेट में दो बार, बंगाल टेट में एक बार, उड़ीसा में एक बार, तीन जगह पूछा गया है। ठीक है, तो पूरे पौधों में भोजन का संवहन जिस ऊतक के द्वारा होता है उससे क्या कहते हैं? ठीक है, जाइलम, फ्लोएम, परिवहन तंत्र या कोई नहीं, ठीक है, कौन होगा? देखिए पूरे पौधों में भोजन का जो परिवहन होता है जिस ऊतक के द्वारा होता है उससे क्या कहते हैं, आपको ये पूछा गया है। तो पौधों में भोजन, भोजन को क्या कहते हैं? फूड। क्या कहते हैं? फूड। फूड में एफ है, एफ से फ्लोएम, एफ से क्या होगा? फ्लोएम, ठीक है। तो पूरे पौधों में भोजन का परिवहन जो होता है वो किस ऊतक के द्वारा होता है? फ्लोएम के द्वारा। याद रखिएगा फ्लोएम में एफ, एफ से फ, फ से फूड, फूड से भोजन, यानी एफ याद रख लीजिएगा। तो फ्लोएम में फूड होता है, भोजन का परिवहन होता है। क्लियर हो गया होगा। चलिए अगला देखिएगा, यहाँ पर नोट्स जो खरीदते हैं उनके लिए बना हुआ है। पत्तियों में प्रकाश संश्लेषण तैयार भोजन पौधों के सभी भाग में जिस संवहन ऊतक से होता है उन्हें फ्लोएम कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं उन्हें? फ्लोएम कहते हैं। पौधों में उपस्थित जल को किसके द्वारा बाहर निकाला जाता है? पौधों में उपस्थित जल को किसके द्वारा बाहर निकाला जाता है? रंध्र के द्वारा, फूल के द्वारा, पत्ती के द्वारा या जड़ के द्वारा, ठीक है। तो पौधों में जो उपस्थित जल होते हैं उसको बाहर जो निकाला जाता है वो आपका रंध्र के द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है? रंध्र के द्वारा होता है। ये पंजाब टेट में एक बार पूछा गया प्रश्न है, ठीक है, रंध्र के द्वारा होता है। देखिए यहाँ पर याद रखिएगा रंध्र क्या है। पत्तियों की सतह पर उपस्थित रंध्र या छिद्र के द्वारा अतिरिक्त जल को बाहर निकाला जाता है। रंध्र के द्वारा छिद्र के माध्यम से पत्तियों बाहर निकाला जाता है, ठीक है। अगला है, हृदय एवं रक्त वाहिनियां मिलकर किस शरीर के किस तंत्र को बनाती है? हृदय एवं रक्त वाहिनी ये दोनों मिलकर के शरीर के किस तंत्र को बनाती है? पाचन तंत्र, निष्कासन तंत्र, परिसंचरण तंत्र या कोई नहीं, ठीक है। तो हृदय और रक्त वाहिनियां आपस में मिल करके आपका जो तंत्र बनाती है उस तंत्र का नाम है देखिए परिसंचरण तंत्र। और यू टेट में एक बार ई आया हुआ है, उत्तराखंड टेट की बात करेंगे, ठीक है। परिसंचरण तंत्र का निर्माण करती है। पौधों में खनिज लवण का परिवहन जिस तरह जल द्वारा तक होता है, जल द्वारा कहाँ से कहाँ तक होता है? पौधों में खनिज लवण का परिवहन जिस तरह जल द्वारा होता है कहाँ तक? जड़ से पत्तियों तक, पत्तियों तक, जड़ तक, कोई नहीं। तो जल का परिवहन कहाँ से स्टार्ट होता है? देखिए ये जड़ से स्टार्ट होकर के पत्तियों तक जाता है, जड़ से स्टार्ट होकर के पत्तियों तक जाता है, तो जड़ से पत्तियों तक इसका परिवहन होता है, ठीक है। ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपका आया हुआ है। हमारा रक्त है, हमारा रक्त है, बता दे रहे हैं 101 बार ये प्रश्न पूछा गया है और JTET में भी एक बार आया हुआ है आपका, ठीक है। और सभी राज्यों के शिक्षक पात्रता परीक्षा में अब तक देखिएगा तो ये प्रश्न पूछा गया है कि हमारा रक्त क्या है। ऑप्शन है तरल संयोजी ऊतक, पेशीय ऊतक, कोशिकीय ऊतक या परिसंचरण तंत्र क्या है। तो हमारा रक्त जो है एक तरल संयोजी ऊतक होता है, एक तरल संयोजी ऊतक होता है, याद रखिएगा। एक स्वच्छ व्यक्ति के शरीर में रक्त कितना रहता है? एक स्वच्छ व्यक्ति के शरीर में कितना लीटर रक्त रहता है आपको बताना है, ठीक है।
कितना लीटर रहता है बताना है आपको। तो ये चार लीटर, पाँच लीटर, छः लीटर या आपका कितना है वो बताना है आपको, ठीक है। तो एक स्वच्छ व्यक्ति के शरीर में रक्त जो होता है आपको पाँच लीटर होता है। कितना होता है? पाँच लीटर आपको रक्त यहाँ पर होता है। रक्त के तरल भाग को क्या कहता है? आपको बताना है कि रक्त के तरल भाग को क्या कहते हैं? झिल्ली, प्लाज्मा, खून या रक्त पट्टिका। रक्त के तरल भाग को क्या कहते हैं आपको बताना है, ठीक है। तो उस रक्त के तरल भाग को क्या कहते हैं? आप देखिए यहाँ पर झिल्ली है, प्लाज्मा है, खून है या रक्त पट्टिका है। तो रक्त के तरल भाग को देखिए कहा जाता है वो है आपका प्लाज्मा, वो है आपका प्लाज्मा। रक्त के तरल भाग को प्लाज्मा कहते हैं, ठीक है। अब देखिएगा यहाँ पर ये प्रश्न आया हुआ है, ये प्रश्न आया हुआ है यूपी टेट में, सीजी टेट में, एमपी टेट में, तीनों जगह पूछा गया है, ठीक है। तो रक्त के तरल भाग को क्या कहते हैं? प्लाज्मा कहते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखिएगा, लाल रक्त कोशिकाओं में लाल रंग का, लाल रक्त कोशिकाओं में लाल रंग का एक वर्णक होता है जिससे कहते हैं, लाल रक्त कोशिकाओं में लाल रंग का एक वर्णक होता है जिससे कहते हैं, क्या कहते हैं आपको बताना है, हीमोग्लोबिन, प्लाज्मा, जाइलम या फ्लोएम। क्या होता है? लाल रक्त कोशिकाओं में लाल रंग का एक वर्णक होता है उसको क्या कहते हैं? हीमोग्लोबिन, प्लाज्मा, जाइलम या फ्लोएम, ठीक है। तो लाल रक्त कोशिकाओं में लाल रंग का एक वर्णक होता है जिसको हम लोग हीमोग्लोबिन कहते हैं। और ये यूपी टेट का पांच बार का रिकॉर्डेड प्रश्न है, आपको बता रहा है यूपी टेट का पांच बार का रिकॉर्डेड प्रश्न है। अब पूछिएगा अभी तक सबसे ज़्यादा टेट कहाँ हुआ, तो वह यूपी ही है जहाँ पर हर छः महीना पर ये कंडक्ट करवाया जाता है एग्जाम, जो सबसे ज़्यादा बार अब तक पूछा गया है, ठीक है। अगला, रक्त का रंग लाल होता है, रक्त का रंग लाल होता है, इस प्रश्न को देखिए एक सौ एक बार ये प्रश्न पूछा गया है और बहुत ही एम बी बी आई प्रश्न है। इस चैप्टर को छोड़िएगा मत, पूरा एंड तक इसका जितना भी प्रश्न बना है वो क्लियर हो लीजिएगा आप लोग। रक्त का रंग लाल होता है किसके कारण? हीमोग्लोबिन, प्लाज्मा, जाइलम या फ्लोएम। तो ये हो जाएगा हीमोग्लोबिन। किसके कारण होता है? हीमोग्लोबिन के कारण होता है रक्त का रंग लाल। शरीर के सभी कोशिकाओं में ऑक्सीजन कौन प्रदान करता है? शरीर के सभी कोशिकाओं में ऑक्सीजन कौन प्रदान करता है आपको बताना है। सीजी टेट का प्रश्न है और एमपी टेट का ही प्रश्न है। शरीर के सभी कोशिकाओं में ऑक्सीजन कौन प्रदान करता है? हीमोग्लोबिन, प्लाज्मा, जाइलम या फ्लोएम, ठीक है। तो शरीर के सभी कोशिकाओं में ऑक्सीजन का जो संवहन करता है वो देखिए आपका होता है हीमोग्लोबिन। कौन होता है? हीमोग्लोबिन शरीर के सभी कोशिकाओं में ऑक्सीजन का आदान प्रदान करता है। अगला प्रश्न है, शरीर में कार्बन डाइऑक्साइड को फेफड़े तक कौन पहुंचाता है? शरीर में कार्बन डाइऑक्साइड को फेफड़े तक कौन पहुंचाता है? हीमोग्लोबिन, प्लाज्मा, जाइलम या फ्लोएम। तो देखिए शरीर के अंदर जो काम कर रहा होता है वो आपका हीमोग्लोबिन, इसलिए कभी-कभी आपको कहा जाता है कि आप हीमोग्लोबिन अपना चेक कराइए, हीमोग्लोबिन से ही ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड दोनों का संतुलन बना हुआ रहता है, इसलिए हीमोग्लोबिन होना बहुत ही ज़रूरी है।
कौन सी रक्त कोशिकाएं हमारे शरीर में प्रवेश करने वाले रोगाणुओं को नष्ट करती है? ठीक है, कौन सी रक्त कोशिकाएं, रक्त कोशिकाएं में कौन कौन है? तो श्वेत रक्त कोशिकाएं, लाल रक्त कोशिकाएं और पट्टिकाणु, यही होती है ना। तो यहाँ पर कौन सी रक्त कोशिकाएं हैं जो हमारे शरीर में प्रवेश करने वाले रोगाणुओं को नष्ट करती है? ठीक है, तो रोगाणुओं को नष्ट करने की क्षमता किसमें होती है? तो श्वेत रक्त कोशिका में होती है। किसमें होती है? श्वेत रक्त कोशिका में होती है। हमारे शरीर के भार का लगभग कितना प्रतिशत भार रक्त होता है? हमारे शरीर के भार का लगभग कितना प्रतिशत भाग रक्त होता है? छः प्रतिशत, पाँच प्रतिशत, आठ प्रतिशत या सात प्रतिशत। ठीक है, तो इसका राइट आंसर डी है, सात प्रतिशत। और ये प्रश्न सीजी टेट में पूछा गया। अब देखिए इतने सारे महत्वपूर्ण प्रश्न आप यहाँ देखिएगा, तो अगर एक से पाँच के शिक्षक हैं तो यह आपके लिए किसका काम कर रहा होगा? यह आपके लिए जीके सेक्शन के अंतर्गत काम कर रहा है। ठीक है, और अगर छः से आठ के शिक्षक हैं तो यह आपके लिए विज्ञान के अंतर्गत काम कर रहा है, गणित विज्ञान सेशन के अंतर्गत काम कर रहा है। ठीक है, तो देखिए अधिकतर सारे प्रश्न जो है आपके जेसीईआरटी में सभी छिपे हुए हैं। आपको अलग से जीके का किताब लेकर के नहीं पढ़ना है और आपको अलग से सिक्स टू एट का अलग से लेकर के विज्ञान का नहीं पढ़ना है। आपको जो है अगर आप जेसीईआरटी का सिक्स टू टेन तक का कंप्लीट करते हैं तो आपको यहाँ से सिक्सटी परसेंट प्रश्न किसी तरह से आएंगे ही आएंगे। ठीक है, तो आप सभी जेसीईआरटी का नोट्स बुक टेस्ट, टेस्ट जो है वो लगाना नहीं भूलिएगा, क्योंकि टेस्ट भी जो आपको लगेगा वो जेसीईआरटी का ही यहाँ पर हम लगवाने वाले हैं। ठीक है, और सारे नोट्स हम आपको कंप्लीट किसका करवा रहे हैं? जेसीईआरटी का ही करवा रहे हैं, क्योंकि इसके पहले जेसीईआरटी ने अभी भी एग्जाम में परचम लहराया है और आने वाला समय में भी आपका आने वाला है, तो आप सभी यहाँ से जरूर जुड़ेंगे। ठीक है, चलिए अगला है, रक्त का थक्का कौन बनाता है? रक्त का थक्का कौन बनाता है? एक सौ एक बार आया हुआ प्रश्न है और बहुत ही एमबीबीआई प्रश्न है, और यहाँ पर पूछा गया है तो देखिए जेसीईआरटी में आपको जाकर देखना होगा तो आप देख लीजिएगा, क्लास जो है सेवन का एक्सरसाइज तेरह जाके देखिएगा, आपको सारा प्रश्न बहुत ही बारीकी से जब ढूंढिएगा ना तो सब कुछ मिलेगा आपको। ठीक है, तो आप जेसीईआरटी का किताब पढ़ के ही एग्जाम में जाएंगे, चाहे दो दिन बच रहा हो समय, चाहे चार दिन बच रहा हो, देख के जाएंगे आप। आ, रक्त का थक्का कौन बनाता है? लाल रक्त कोशिका, श्वेत रक्त कोशिका, पट्टिकाणु या कोई नहीं। ठीक है, तो रक्त का थक्का कौन बनाता है? तो रक्त का थक्का, थक्का जो है प्लेटलेटस या इसी को हम लोग पट्टिकाणु के नाम से जानते हैं। ठीक है, चलिए अगला देखिएगा, शरीर के रक्त को एक स्थान से दूसरे स्थान तक कौन ले जाता है? शरीर के रक्त को एक स्थान से दूसरे स्थान तक कौन ले जाता है? रक्तवाहिनियाँ, धमनी, सीरा या कोई नहीं। ठीक है, तो देखिए शरीर के रक्त को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने के लिए हमारे शरीर में रक्त वाहिनियाँ बनी हुई रहती है। क्या बनी हुई रहती है? रक्त वाहिनियाँ बनी हुई रहती है, जो शरीर को एक भाग से दूसरे भाग तक लेकर के आते जाते रहता है, ब्लड का ब्लड जो है यहाँ पर परिवहन करते रहता है। ठीक है, तो वो है रक्त वाहिनियाँ। और ये देखिए यूपी टेट में एक बार और सीजी टेट में दो बार, और यही कहिए आप यहाँ पर आप जो है you TET उसमें भी एक बार ही प्रश्न पूछा गया था। ठीक है, तो आपके भी दृष्टि से इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सारा प्रश्न यहाँ से देख के ही जाना है।
शरीर में कितने प्रकार की रक्तवाहिनियाँ होती है? शरीर में कितने प्रकार की रक्तवाहिनियाँ होती है? यू टेट का एक बारी प्रश्न आया हुआ है, एक दो तीन या कोई नहीं, ठीक है। तो हमारे शरीर में जो रक्तवाहिनियाँ होती है वो दो प्रकार की होती है, ठीक है। दोनों रक्तवाहिनियाँ का नाम क्या है? पूछेगा कि शरीर में दो प्रकार की रक्तवाहिनियाँ होती है और दोनों रक्तवाहिनियाँ का नाम क्या है? एक है धमनी, सीरा, ए और बी दोनों या कोई नहीं। तो हमारे अंदर जो दो गो रक्तवाहिनियाँ हैं उसको हम लोग कहते हैं धमनी और सीरा। धमनी भी है और सीरा भी है, यानी राइट आंसर इसका ए और बी दोनों हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, कौन सी रक्तवाहिनियाँ, कौन सी रक्तवाहिनियाँ ऑक्सीजन युक्त रक्त को हृदय से शरीर के सभी भागों को ले जाती है? हृदय से शरीर के सभी भागों को ले जाती है, धमनी, सीरा, रक्त नलिकाएं या कोई नहीं, ठीक है। तो ये जो है आपका देखिए एट्रिस्ट, एट्रिस्ट यानी धमनी, धमनी जो है क्या होता है? ऑक्सीजन युक्त रक्त को हृदय से शरीर के सभी भागों को ले जाती है धमनी। कौन ले जाती है? धमनी, ठीक है। देखिए यहाँ पर नोट्स बने हुए हैं आपके लिए। धमनी हृदय से ऑक्सीजन युक्त रक्त को शरीर के सभी भागों में ले जाती है। धमनिया की दीवार मोटी और लचीली होती जाती है, ठीक है। धमनी जो है हृदय से ऑक्सीजन युक्त रक्त को ले जाती है। सामान्यतः नाड़ी स्पंदन की दर प्रति मिनट कितना होता है? सामान्यतः नाड़ी स्पंदन की दर कितना होता है? और यही प्रश्न पूछता है कि एक मिनट में सर हृदय कितनी बार धड़कता है। दोनों प्रश्न बहुत ही एमबीबीआई प्रश्न है, एक हज़ार एक बार ही पूछा गया प्रश्न है। तो नाड़ी स्पंदन की दर कितनी होती है? बहत्तर से अस्सी, अस्सी से पचासी, सत्तर से पचहत्तर, कोई नहीं, ठीक है। तो ये बहत्तर से स्टार्ट होता है। कहाँ से स्टार्ट होता है? बहत्तर से लेकर के अस्सी तक होता है। यानी एक मिनट में हृदय कितनी बार धड़कता है इसे पूछा जाए तो बहत्तर बार होता है, और स्पंदन दर अगर पूछा जाए तो बहत्तर से अस्सी तक होता है, ठीक है। हृदय स्पंदन को पता लगाने के लिए क्या जांच किया जाता है? हृदय स्पंदन को पता लगाने के लिए किस चीज़ से जांच किया जाता है? हृदय की धड़कन को किस चीज़ से जांच किया जाता है? ईसीजी, ईईजी, एपीजी या नेफ्रॉन, किस चीज़ से किया जाता है, ठीक है। हृदय स्पंदन की दर को पता लगाने के लिए देखिए हम लोग ईसीजी लेते हैं। क्या लेते हैं? ईसीजी। क्या करते हैं? ईसीजी, ठीक है। अगला देखिएगा यहाँ पर, वे रक्तवाहिनियाँ <clears throat> वे रक्तवाहिनियाँ जो कार्बन डाइऑक्साइड युक्त रक्त को शरीर के सभी भागों से वापस हृदय में ले जाती है। वे रक्तवाहिनियाँ जो कार्बन डाइऑक्साइड युक्त रक्त को शरीर के सभी भागों से वापस हृदय में ले जाती है क्या कहलाती है? धमनी, शिरा, रक्तवाहिकाएं या कोई नहीं, ठीक है। तो वे रक्तवाहिनी जो कार्बन डाइऑक्साइड को ले जाती है, जो ऑक्सीजन को ले जाती है उसको हम लोग धमनी कहते हैं, और जो कार्बन डाइऑक्साइड को ले जाएगी उसको सीरा कहेंगे, ठीक है। तो ये यहाँ पर आपका हो जाएगा सीरा। क्या हो जाएगा? सीरा। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है नोट्स में, CO2 को वापस हृदय में ले जाती है, शिराओं की भित्तियाँ अपेक्षाकृत पतली होती है। तो CO2 को कौन ले जाता है? सीरा, और ऑक्सीजन को कौन ले जाता है? धमनी, ठीक है। शिराओं में ऐसे बाल्ब होते हैं जो रक्त को केवल हृदय की ओर ही प्रवाहित करते हैं, वो हृदय की ओर जाते हैं, और जो हृदय से जाता है पूरे शरीर में वो यहाँ पर धमनी है, और यहाँ पर जो सीरा है वो सीधा ऑक्सीजन की ओर लेकर के जाता है, हृदय की ओर ऊपर की ओर लेकर के जाता है, ठीक है।
हमारे शरीर में निरंतर धड़कने वाला अंग कौन है? आपको बताना है हमारे शरीर में कौन सा ऐसा अंग है जो निरंतर धड़कते रहता है। 101 बारी प्रश्न पूछा गया है आपका, और ये शिक्षक पात्रता परीक्षा में तो बार बार सभी स्टेट में पूछा गया है, ठीक है। तो हमारे शरीर में निरंतर धड़कने वाला अंग कौन होता है बताना है आपको। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हृदय। क्या हो जाएगा? हृदय हमारे शरीर में धड़कने वाला अंग है। हमारा हृदय चार कक्षों में बटा रहता है। ऊपर के दो कक्ष को क्या कहते हैं और नीचे के दो कक्ष को क्या कहते हैं, ठीक है। हमारा हृदय चार कक्षों में बटा रहता है, ऊपर के दो भाग को क्या कहते हैं, ये यू टेट में एक बार पूछा गया था, ठीक है। तो देखिए ऊपर वाला जो होता है वो होता है अलिंद और नीचे वाला जो होता है वो होता है निलय। याद रखिएगा, ऊपर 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 वाला, तो ऊपर वाला में ये अलिंद कर दीजिएगा, याद रखिएगा अलिंद। नीचे क्या हो रहा है अबरी, नीचे, नीचे में देखिए नी है तो निलय कर दीजिएगा, नी से इसको निलय कर दीजिएगा, ठीक है। क्लियर हो गया ना। तो अलिंद और निलय, ऊपर वाला को अलिंद और नीचे वाला को निलय हम लोग कहेंगे। क्लियर हो गया होगा। चलिए अगला, हमारा हृदय के निचले दो कक्षों को क्या कहा जाता है? हमारे हृदय के निचले दो कक्षों को क्या कहा जाता है? उड़ीसा टेट में ही प्रश्न आया हुआ है, ठीक है। क्या कहा जाता है? तो नीचे वाले को हम लोग क्या कहते हैं, अभी ही आपको बताए थे, नीचे वाले को निलय और ऊपर वाले को अलिंद, ठीक है। तो ऊपर और नीचे वाला को निलय कहेंगे। क्लियर हो गया। चलिए अगला देखिएगा, हमारा हृदय किस प्रकार का अंग है? हमारा हृदय किस प्रकार का अंग है? पेशीय ऊतक, पेशीय अंग, स्पंदी या कोई नहीं। हमारा हृदय किस प्रकार का अंग है? तो हमारा हृदय देखिए जो है ये पेशीय अंग है। यूपी टेट का प्रश्न है और सीजी टेट का एक बार का आया हुआ है, ये दोनों प्रश्न आपका है, ठीक है। तो हमारा हृदय पेशीय अंग है। हृदय की गति को मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? हृदय की गति को मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? 101 बारी परीक्षा प्रश्न में आया हुआ है और पूछा गया, ठीक है। तो हृदय की गति को मापने के लिए हम लोग जो यंत्र का प्रयोग करते हैं वो आपका कौन सा होता है? तो वो आपका होता है देखिए स्टेथोस्कोप। क्या होता है? स्टेथोस्कोप होता है। अगला है स्पंज और हाइड्रा में, स्पंज और हाइड्रा जैसे जंतुओं में क्या होता है? रक्त नहीं होता है, परिसंचरण तंत्र नहीं होता है, जिस जल में रहते हैं वहीं से उनके शरीर में प्रवेश करके भोजन और ऑक्सीजन की आपूर्ति कर देता है, सभी। तो देखिए स्पंज और हाइड्रा में ये सभी बातें सही है, रक्त नहीं होता है, परिसंचरण तंत्र नहीं होता है, जिस जल में रहते हैं वहीं से उनके शरीर में प्रवेश करके भोजन और ऑक्सीजन की आपूर्ति करता है, ये बिल्कुल सही चीज़ है। राइट आंसर इसका डी होगा। जलीय जीव मछली अपशिष्ट पदार्थ के रूप में क्या उत्सर्जित करती है? जलीय जीव मछली जो है अपशिष्ट पदार्थ के रूप में क्या उत्सर्जित करती है? अमोनिया, अर्धठोस, यूरिया या कोई नहीं, ठीक है। तो जलीय जीव मछली जो है अपशिष्ट पदार्थ के रूप में जो उत्सर्जित करती है वो है देखिए आपका अमोनिया। क्या है? अमोनिया।
मानव द्वारा उत्सर्जित अपशिष्ट पदार्थ है, मानव द्वारा उत्सर्जित अपशिष्ट पदार्थ है अमोनिया, अर्धठोस, यूरिया या कोई नहीं। मानव द्वारा उत्सर्जित अपशिष्ट पदार्थ है उसको क्या कहते हैं, ठीक है। तो मानव द्वारा जो उत्सर्जित किया जाता है वो यूरिया होता है। क्या होता है? यूरिया होता है, यूरिया होता है, याद रख लीजिएगा। अमीबा और पैरामीशियम के बारे में क्या सही है? अमीबा और पैरामीशियम के बारे में क्या सही है? हानिकारक पदार्थ को बाहर निकालने के लिए कोई विशेष अंग नहीं होता है, एक कोशिकीय छोटा जीव होता है, यह अपना अपशिष्ट पदार्थ को शरीर में विसरण विधि द्वारा बाहर निकालते हैं, और लास्ट में है सभी। इसका राइट आंसर देखिए होगा सभी, ये सभी सही है। अमीबा और पैरामीशियम में क्या होता है, हानिकारक पदार्थ को बाहर निकालने के लिए कोई अंग नहीं होता है, ठीक है। यह एक कोशिकीय <coughs> एक कोशिकीय जीव होते हैं, ये भी सही है कि अमीबा और पैरामीशियम जो है वो एक कोशिकीय जीव है। और अगला यह भी सही है कि यह अपने अपशिष्ट पदार्थों को शरीर को विसरण विधि द्वारा बाहर निकालते हैं, ठीक है। अमीबा किस विधि द्वारा अपशिष्ट पदार्थ शरीर से बाहर निकालते हैं बताना पड़ेगा आपको, तो वो हो जाएगा विसरण विधि, ठीक है। अगला है सजीवों द्वारा कोशिकाओं में बनने वाले, सजीवों द्वारा कोशिकाओं में बनने वाले अपशिष्ट पदार्थ को बाहर निकालने की क्रिया को क्या कहते हैं? उत्सर्जन, परिवहन, धमनी या सीरा, क्या कहते हैं? प्रश्न यही आपका सीजी टेट में एक बार पूछा था, ठीक है। क्या कहते हैं, तो क्या कहते हैं इसको, तो हम लोग कहते हैं उत्सर्जन। हानिकारक पदार्थ को, व्यर्थ पदार्थ को, बेकार पदार्थ को निकालने के लिए उत्सर्जन कहते हैं, ठीक है। मानव उत्सर्जन तंत्र में शामिल अंग है, मानव का कौन सा अंग है जो उत्सर्जन तंत्र में शामिल होगा? दो मूत्रवाहिनी, एक मूत्राशय, एक जोड़ा सेम आकार का वृक्क या सभी, ठीक है। तो मानव का उत्सर्जन तंत्र जिससे हानिकारक और अपशिष्ट पदार्थ बाहर निकलता है वो में दो मूत्रवाहिनी है, एक मूत्राशय है और एक जोड़ा सेम के आकार का वृक्क, यानी इसका राइट आंसर सभी होगा। राइट आंसर से क्या होगा? सभी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, मूत्र में होता है, मूत्र में होता है बताना है पंचानवे प्रतिशत जल, दो दशमलव पाँच प्रतिशत यूरिया, दो दशमलव पाँच प्रतिशत अपशिष्ट पदार्थ या डी सभी। तो इसका राइट आंसर सभी हो जाएगा, सभी इसका सही है। सीजी टेट में एक बार आया है, यू टेट में एक बार आया है, एमपी टेट में एक बार आया है, तीन जगह ये प्रश्न अब तक आ चुका है, ठीक है। रक्त के छानने की विधि को क्या कहते हैं? रक्त के छानने की विधि को क्या कहते हैं? अपोहन, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं डायलिसिस, यूरिया, उत्सर्जन या कोई नहीं, ठीक है। ये प्रश्न 101 बार अभी तक पूछा गया है, हर एग्जाम में आया है, जहाँ तक आपका झारखंड में भी आया हुआ, ठीक है। तो रक्त के छानने की विधि को क्या कहते हैं? तो डायलिसिस कहते हैं। क्या कहते हैं उसको? डायलिसिस कहते हैं, और वो रक्त के छानने की एक विधि है।
पसीने के रूप में शरीर से क्या निकलता है? पसीना के अगर शरीर से निकल रहा है तो वो आपके शरीर से क्या निकल रहा है बताना है, ठीक है। जल निकल रहा है, यूरिया निकल रहा है, लवण निकल रहा है या सभी, ठीक है। तो वो क्या होता है? सभी होता है। हमारे शरीर से जल भी निकलता है, यूरिया भी निकलता है, लवण भी निकलता है, इसका राइट आंसर सभी हो जाएगा। अगला है, इनमें से कौन रक्त कणिकाएं हैं? इनमें कौन कौन रक्त कणिकाएं हैं आपको बताना है। यू टेट का पूछा गया प्रश्न है, ठीक है। इनमें कौन कौन रक्त कणिकाएं हैं आपको बताना है। आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेटस या सभी। तो देखिए हमारे शरीर में जो रक्त कणिकाएं होती है वो तीनों होती है, लाल रक्त कणिकाएं, श्वेत रक्त कणिकाएं और प्लेटलेटस मैंने पट्टिकाणु, ठीक है। तो ये तीनों रक्त कणिकाएं होती है, इसका राइट आंसर सभी हो जाएगा, डी हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह आपने सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न को देखा। अगर इसके पहले आपने क्लास सेवन का एक्सरसाइज एक से लेकर के बारह तक का पीडीएफ और इसका वीडियो नहीं देखे हैं तो आप लोग अवश्य देख लीजिएगा। सभी पीडीएफ सभी वीडियो इसके बने हुए हैं, केवल जेसीईआरटी से बने हुए हैं। तो आप सभी जेसीईआरटी का नोट्स पढ़ने में भूल कभी मत कीजिएगा। आपको सारे नोट्स के साथ उसके सारे वीडियो भी यहाँ पर आपको क्लासेस करवाई जा रही है व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ करके। तो आप अभी कभी जुड़िएगा, जो आपके लिए बहुत ही बेस्ट होने जा रहा है। धन्यवाद।